Good morning students. So आज का हमारा चैप्टर है sequencing problem. Basically sequencing problem होता क्या है, सीक्वेंस मतलब क्या है, किसी चीज़ को सीक्वेंस में लगाना, ठीक है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे हमें जॉब्स वगैरह गिवन होगी, हमने जॉब्स को क्या करना है, सीक्वेंस में उनका ऑर्डर डिसाइड करना है कि किस ऑर्डर में जो है टास्क परफॉर्म होंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, a sequence is the order in which jobs are processed, यानी कि किस तर, आ, किस सीक्वेंस में, किस ऑर्डर में जॉब्स को हमने परफॉर्म करना है या प्रोसेस करना है। Sequencing problem arises when we are concerned with situation when there is a choice as to order in which number of task can be performed. इसका मतलब क्या है, सीक्वेंसिंग की प्रॉब्लम कब अराइज होती है हमारे, आ, हम, ठीक है, तो कब अराइज होती है, जब हमारे पास नंबर ऑफ टास्क हो और हमें पता ना हो कि किस ऑर्डर में हमने उसे परफॉर्म करना है, तो फिर हम उसको डिसाइड करते हैं प्रॉब्लम को सॉल्व करके, ठीक है। A sequencing problem could involve, इसमें क्या क्या आ सकता है सीक्वेंसिंग प्रॉब्लम में, jobs in a manufacturing plant, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग का मशीनरी है, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग का प्लांट लगा हुआ है, then वहाँ पे हमने डिसाइड करना है कि किस ऑर्डर में जो है मैन्युफैक्चरिंग होगी, पहले क्या होगा उसके बाद क्या करेंगे। नेक्स्ट क्या है, aircraft waiting for landing and clear clearance. इसका मतलब क्या है कि जो एयरक्राफ्ट है वो वेट कर रहा है कि कब उस कब उसने लैंड करना और कब वहाँ से डिपार्ट करना है। मेंटे नेक्स्ट क्या है, maintaining maintenance scheduling in a factory, किस तरह किस टाइम टाइमिंग्स वगैरह जो फैक्ट्री के हैं हमने वो शेड्यूल वगैरह कैसे मेंटेन करके रखना है। नेक्स्ट क्या है, programs to be run on computer, किस टाइम पे कौन सा प्रोग्राम चलना चाहिए, ठीक है। Customers in a bank and so on, जैसे कस्टमर्स इन अ बैंक है कि आ, किसको पहले हमने सर्व करना है, किसको सर्विसेज पहले देनी है, ये सारी चीज़ें किस में आएंगी, Sequencing Problem में, ठीक है। तो आज हम एक इसका प्रैक्टिकल करते हैं क्वेश्चन। जैसे कि सपोज कीजिए ये हमें गिवन है seven jobs X Y Z P Q R S have arrived at one time to be processed on one machine, यानी कि ये जॉब्स क्या है, एन जॉब्स, ये क्वेश्चन का केस क्या है, N jobs through one machine. यहाँ पे सिर्फ हमारे पास एक machine अवेलेबल है, ठीक है, बट नंबर ऑफ जॉब्स क्या है, सेवन गिवन है। उन्होंने क्या बोला है कि सेवन जॉब्स जो है वो एक ही टाइम पे हमारे पास आ गई हैं, ठीक है, और हमने इसे परफॉर्म कहाँ पे करना है, एक ही machine पे करना है ये परफॉर्म, ठीक है। अब उन्होंने क्या बोला है, find out the optimal job sequence when their operation time is given. उन्होंने क्या बोला है, ऑप्टिमल जॉब सीक्वेंस बताओ, कोई बेस्ट सीक्वेंस बताओ जिससे हम ये ऑपरेशंस को, ऑपरेशन टाइम हमें गिवन है, हम जॉब को परफॉर्म कर सके अच्छे से। जैसे सपोज कीजिए हमें ये गिवन है क्वेश्चन में एक्स वाई जेड ये सारी जॉब्स दी हुई हैं और इनके टाइम्स दिए हुए हैं मिनट्स में, ठीक है। एक्स जॉब को परफॉर्म करने में ट्वेल्व मिनट्स लगते हैं, वाई को परफॉर्म करने में टेन मिनट्स लगते हैं, जेड को परफॉर्म करने में नाइन मिनट्स लगते हैं, पी को परफॉर्म करने में सेवन मिनट्स लगते हैं, क्यू को परफॉर्म करने में फोर मिनट्स लगते हैं, एंड then are को टू एंड एस को वन, ठीक है। अब हमें ये डाटा गिवन है, हमने पहले क्या करना है यहाँ पे, अगर ऐसे आपको क्वेश्चन दिया हो देन आपने क्या करना है, ह्यूरिस्टिक रूल यूज़ करके जॉब को सिलेक्ट करना है नॉन डिक्रीजिंग टाइम में, ठीक है। Non decreasing operation time follow करेंगे यहाँ पे। जैसे कि नॉन डिक्रीजिंग मतलब क्या हुआ, इंक्रीजिंग, ठीक है। सपो सबसे छोटा क्या है, एस। एस का टाइमिंग सबसे कम लग रहा है, पहले हम एस को लेंगे। उससे बड़ा कौन सा है, टू मिनट्स वाला आर। उसके बाद उससे ज़्यादा टाइम किसको लगता है, क्यू को, उसके बाद पी को, देन जेड को, देन वाई को, देन एक्स को, ठीक है। ये देखिएगा, ये जो जा रहे हैं ये इधर इंक्रीजिंग ऑर्डर में, पहले S then R Q P Z Y X. ये देखिए आंसर में इन्होंने कैसे किया है सोल्यूशन में, ये देखिए इन्होंने भी ऐसे किया S R Q P Z Y X, ठीक है। अब हमने क्या करना है, एस को कितना टाइम लग रहा था, वन मिनट, ठीक है। अब जब एस को वन मिनट लग रहा है तो जब हमने आर पे जाना है, आर पे जाने के लिए एस का भी वन मिनट ऐड करेंगे, ठीक है। तो आर के टाइम पे कितना हो जाएगा, वन प्लस टू, ठीक है। तो वन प्लस टू कितना हुआ, थ्री, ये देखिएगा थ्री, ठीक है। अब जब हमने क्यू टास्क परफॉर्म करना है, इसके ऊपर जब हमने जाना है क्यू पे, क्यू को परफॉर्म करने में फोर मिनट्स लगते हैं, बट ये तो एस और आर भी परफॉर्म करके आई है, सो इसलिए one plus two plus four आ जाएगा क्यू के टाइम पे। इसी तरह अगर हम बात करें पी के टाइम पे, पी के टाइम पे क्या आ जाएगा, one plus two plus four plus seven, ठीक है। नीचे वाले सारे ऐड करके और पी का भी ऐड। इसी तरह से जेड पे क्या आ जाएगा, one plus two plus four plus seven plus nine, ये ह्यूरिस्टिक रूल है। इसी तरह से वाई पे क्या आएगा, ये है वाई का टेन, इसके नीचे वाले पहले ऐड करके देन टेन को ऐड करना है, one plus two plus four plus seven plus nine plus ten, ठीक है। इसी तरह एक्स पे क्या आएगा, एक्स में भी सभी ऐड हो जाएंगे। क्या क्या है थे, one plus two plus four plus seven plus nine plus ten plus twelve, ठीक है, ये देखिएगा नीचे इन्होंने ऐसे किया है, one, one plus two, one plus two plus seven, one plus two plus four plus seven, फिर नाइन ऐड किया है, फिर नाइन प्लस टेन किया है add extra, then one plus two plus four plus seven plus nine plus twelve. ठीक है, तो अब ये सभी का क्या बन गया, पहले वन बना एस का, देन आर का थ्री बना, क्यू का सेवन बना, पी का फोर्टीन बना, जेड का ट्वेंटी थ्री एंड then Y का थर्टी थ्री, एक्स का फोर्टी फाइव मिनट्स। हमने क्या करना है, ये सभी को ऐड कर देना है, यानी कि one plus three plus seven plus fourteen plus twenty three plus thirty three plus forty five. जब हमने इन सभी को ऐड किया तो हमारे पास कितना आया total time, one twenty six minutes. ये देखिएगा वन ट्वेंटी सिक्स जो है ये मिनट्स में है। ठीक है, अब हमने क्या करना है, एवरेज प्रोसेसिंग टाइम निकालना है। एवरेज प्रोसेसिंग टाइम अगर हम देखें तो कैसे निकालते हैं, इसका फॉर्मूला क्या होता है, total time divided by total number of jobs. Total time हमारा कितना आया है वन ट्वेंटी सिक्स, मैंने अभी बताया कैसे निकला वन ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, टोटल नंबर ऑफ जॉब्स हमें कितनी गिवन थी, one two three four five six seven, seven jobs थी क्वेश्चन में गिवन। तो हमने क्या करना है, वन ट्वेंटी सिक्स को हमने सेवन से डिवाइड कर देना है, तो हमारे पास एवरेज प्रोसेसिंग टाइम कितना आ गया, एटीन मिनट्स। ठीक है, ये हमने फर्स्ट केस माना था। जब हम नीचे से स्टार्ट करें यानी कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में देखें तो हमारा जो जॉब का है कितना टाइम लगता है। अब हमने क्या करना है, अब हमने देखना है in case the jobs are processed in the order of their arrival. Order of their arrival मतलब क्या है कि जैसे जैसे जॉब्स आई उनके तब, तब हमने उसे असाइन किया। ठीक है, जैसे सपोज करो एक्स का ट्वेल्व रहेगा, वाई का क्या हो जाएगा ट्वेल्व प्लस टेन, इसी तरह जेड का क्या हो जाएगा twelve plus ten plus nine, इसी तरह पी का क्या हो जाएगा twelve plus ten plus nine plus seven, इसी तरह क्यू का क्या हो जाएगा twelve plus ten plus nine plus seven plus four, इसी तरह आर का क्या हो जाएगा twelve plus ten plus nine plus seven plus four plus two. और अगर हम एस की बात करें, एस में इधर एक और वन ऐड हो जाएगा, देन एस का आ जाएगा। ठीक है, ये देखिएगा, इन्होंने भी ऐसे किया है। Twelve, twelve plus ten, twelve plus ten plus nine, twelve plus ten plus nine seven, फिर सेवन फोर आ गया है, फिर फोर प्लस टू हो गया, फिर टू प्लस वन हो गया। तो इन सभी का हमने क्या आ गया हमारे पास total twelve, twenty two, thirty one, thirty eight, forty two, forty four, forty five. ठीक है, इन सभी को हम ऐड कर देंगे, हमारा टोटल टाइम आ जाएगा कितना आया, टू थर्टी फोर। ठीक है, टू थर्टी फोर मिनट्स आ गए। अब हमने इस तरीके से एवरेज प्रोसेसिंग टाइम निकालना है। एवरेज प्रोसेसिंग टाइम का फॉर्मूला क्या था, total time divided by total number of jobs. तो अगर बात करें total number of job seven है, टोटल टाइम हमारा कितना आ गया two thirty four. Two thirty four को सेवन से डिवाइड किया तो हमारा एवरेज प्रोसेसिंग टाइम कितना आ गया थर्टी थ्री पॉइंट फोर मिनट्स। तो अगर हम बात करें दोनों केसेस में, यहाँ पे एटीन मिनट्स आया एवरेज टाइम, यहाँ पे कितना आया थर्टी थ्री पॉइंट फोर मिनट्स। इन दोनों में से ग्रेटर कौन सा है time, thirty three point four minutes. So हम किसको एक्सेप्ट करेंगे, एटीन मिनट्स वाले को, क्योंकि ये, ये वाले टाइम से कम है। सो ये हमारा आ गया आंसर। इसी तरह से अगर आपको N jobs through one machine की प्रॉब्लम आए, then आपको इसी तरीके से ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ठीक है, एक त, एक बार इसकी प्रैक्टिस करके देख लेना क्वेश्चन की, और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी इसके करके देख लेना। अगर कोई डाउट होगा then आप मेरे से क्लियर कर लेना। So thank you class.